दोस्तों, शुरू करते हैं Chacha Chaudhary Aur Mr. X. ये चाचा जी की पिंकी की बिल्लू की कॉमिक्स हैं, देख सकते हैं आप मिक्स। शहर से बाहर एक फार्म हाउस में हाईटेक साइंटिफिक लैब। हाँ हाँ, मैंने अपने वैज्ञानिक तरीकों से जुनेजो नामक ऐसी पावर बना दी है जो मुझे शहर का किंग बनाएगी। जुनेजो, तुम इस शहर में तब तक तपाई तबाही मचाते रहो जब तक लोग मुझे शहर का किंग न मान ले। चाचा चौधरी और साबू तुम्हें रोकने आएँगे, उन्हें अपनी अल्ट्रा किरणों से ख़त्म कर देना, मैं तुम्हें आदेश देता हूँ। ओके, जल्दी। हा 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 हा, इसे रोको। मुझे कोई नहीं रोक पाएगा, तुम्हें रुकना होगा। मैं रोकूंगा तुम्हें। यह क्या मुसीबत है जो सुनाई दे रही है, दिख नहीं रही। ओह, अदृश्य मानव मिस्टर एक्स, मैं तुम्हें रोकूंगा ही नहीं, ख़त्म भी करूंगा। मैं समझता था चाचा चौधरी कृष्ण समान शहर को बचाने आएंगे। अर्जुन को हमेशा कृष्ण की ज़रूरत पड़ती है, कभी-कभी कृष्ण को भी अर्जुन की ज़रूरत पड़ जाती है। ओ, तुम अदृश्य होकर मुझे रोकोगे? जब शैतान छिप कर काम करता है तो भगवान को भी छिप कर काम करना पड़ता है। धाड़। प्रोफेसर, कोई अदृश्य एक्स मुझे रोकने आ गया, वह दिखता नहीं, सुनाई दे रहा है। ओ, तुम उसकी आवाज़ की दिशा में इंफ्रारेड किरणें का, किरणों का इस्तेमाल करो। श्यों, ओ, वह दिख रहा है प्रोफेसर, ख़त्म करो उसे। श्यों शक, तुम्हारा खेल ख़त्म मिस्टर एक्स। ओ बचा, कब तक बचोगे? तभी। इसे बचने की ज़रूरत नहीं है। साबू, चाचा चौधरी, धड़ाक तुम्हें है। Thank you चाचा जी। तुम तो अभी दिख रहे हो, तुम उधर से कैसे रहते हो? धूप में मैं दिखाई देता हूँ, जबकि छाया और अंधेरे में मेरा शरीर अदृश्य हो जाता है। तुम में कोई नहीं बचेगा। वो घातक किरणें, इन किरणों के रहते उस तक पहुंचना मुश्किल है चाचा जी। अभी बचते रहो, मैं कुछ सोचता हूँ। यह बड़ा आईना, यह आईना उसकी घातक किरणों को, किरणों का तोड़ होगा। चाचा चौधरी का दिमाग कंप्यूटर से तेज चलता है। आ आओ, मैं, मैं अपनी किरणों से घायल हो गया हूँ प्रोफेसर। वापस लौटो, ध्यान रहे कोई तुम्हारे पीछे ना हो। जल्दी ही। प्रोफेसर, मैं चाचा चौधरी की आंखों में धूल झोंक कर वापस आ गया और मैं तुम्हारे पीछे आ गया। ओ, यह तो अदृश्य मिस्टर एक्स की आवाज़ है। चाचा चौधरी के कहने पर मैंने तुम्हारा पीछा किया था। वह जानते थे कि मैं अदृश्य हूँ। मेरा, मेरे संदेश पर चाचा चौधरी यहाँ पहुँचने वाले हैं। पहुँच गए।
अब तुम्हारा यह जमूरा पहुंचेगा अस्पताल और तुम पहुंचोगे सेंट्रल जेल। शाबाश मिस्टर एक्स, तुमने बहुत अच्छा काम किया। इंसानियत के दुश्मनों से लड़ने का यह जज्बा मैंने आपसे ही सीखा है। चाचा चौधरी और सुल्तान। सूरतगढ़ के सुल्तान जर्जरनाथ बादशाह अब आप बूढ़े हो गए हैं, आज से गद्दी मैं संभालूंगा। वजीर कालिक, तुम्हारी बातों में गद्दारी की बू आ रही है। खामोश, आज से मैं सुल्तान हूँ। मेरी रियाया तुम्हें सबक सिखाएगी। अब तुम राजा नहीं, सिर्फ एक बंदी हो। पुराने राजा के वफादार हो, मैं तुम्हें अब मैं तुम सबको ख़त्म करने जा रहा हूँ। रहम। डिक्टेटर कालिक ने दमन शुरू कर दिया। वजीर, खोप जनता की सारी ज़मीनें ज़मीनें छीन कर मेरे रिश्तेदारों के नाम कर दो। इतने टैक्स लगा दो कि मेरा खजाना भर जाए। मेरे आर्डर पूरे करो जल्दी। जो आज्ञा सुल्तान कालिक। बाबा कालिक के जुल्मों को कौन रोक सकता है? सुल्तान जर्जर का पुराना खास दोस्त चाचा चौधरी नौजवान शेरा चौधरी के घर की ओर चल दिया। चल बादल। चाचा जी, मैं रियासत सूरतगढ़ से आया हूँ। मेरे मित्र सुल्तान जर्जरनाथ कैसे हैं? कालिक ने उन्हें कैद कर अत्याचार शुरू कर दिया है। बरखुदार, हम वहाँ शांति लाएंगे। अब मैं निश्चित लौट सकता हूँ। चल भाई डग डग, सुल्तान को हमारी ज़रूरत है। सत्ता के मद में आदमी अंधा हो जाता है। ए रुको अजनबी, अंदर नहीं जा सकते। हम नए सुल्तान को मुबारकबाद देने आए हैं। कालिक के मित्रों का स्वागत है। धूर्त कालिक, सुल्तान को आज़ाद करो और जनता, जनता को अमन चैन से जीने दो। जर्जर के दोस्तों, तुम्हें तो मैं हाथी के पैरों तल, तले कुचलवा दूंगा। कालिक से बगावत करने वालों को कुचल दो। पागल बादशाह का पागल हाथी, हू हुब्बा। चल हट। साबू जाओ, जर्जरनाथ को कैद से आज़ाद करवाओ। सुल्तान यहाँ कैद है, छत तोड़ कर जाना होगा। चाचा चौधरी और साबू भी साबू भी तुम्हें अब मरने से नहीं बचा चाचा चौधरी और साबू भी तुम्हें अब मरने से नहीं बचा सकते। मेरे रहते तुम राजा को छू भी नहीं सकते। मुझ पर दया करो, नीचे उतारो। मैं जालिमों पर रहम नहीं करता। धड़ाक धड़ाक। तानाशाही का अंत हुआ। जर्जरनाथ की सत्ता में वापसी। चौधरी, कुछ दिन मेरे साथ बिताओ। दोस्त, हमें इजाज़त दो। आओ साबू, और भी गम है ज़माने में। तुम्हारी चाची के हाथों का खाना खाए कई दिन बीत गए हैं। चाची गर्मा गर्म परांठे मिल जाए तो मज़ा आ जाए। दोस्त, सुल्तान ने छप्पन भोग नहीं खिलाए। चाचा चौधरी बिग मैजिक। ए जी, मुझे पाँच हज़ार रुपये चाहिए। क्या करोगी? मुझे पार्लर में जाकर ब्यूटीफुल बनना है। अपना चेहरा, आंखें, मुंह, हाथ सब सुंदर करने हैं। सौंदर्य के लिए मेकअप की क्या ज़रूरत है?
चेहरा देख, चेहरा सुंदर दिखने के लिए मुस्कुराया करो, फेस क्रीम से ज़्यादा ग्लो आएगा। मुंह को आकर्षक करने के लिए क्या करूं? अच्छी वाणी बोलो, मिठास है मुंह की सच्ची सुंदरता। हाथों का सौंदर्य कैसे बढ़ेगा? अपने हाथों से दान करो, वही होगा तुम्हारे हाथों का असली सौंदर्य। मैं भी बड़ी मूर्ख हूँ, जिस आदमी का दिमाग कंप्यूटर से तेज चलता हो वह रुपए ना देने के बहानों में तो माहिर होगा ही। यहाँ से चलता हूँ वरना बिनी मेरा मेकअप बिगाड़ देगी। साथियों, आज मैंने चाचा चौधरी को इस दुनिया से चलता करने का फैसला किया है। बहुत बढ़िया चीफ धमाका सिंह, मिशन पूरा करके जश्न मनाया जाएगा। वह लाल पगड़ी हमारे अंडरवर्ल्ड के लिए खतरा है। दुश्मन का घर आ गया, मैं उसे निपटा कर आता हूँ। रुको, यह काम मैं अपने शुभ हाथों से करूँगा। बिना मौका दिए इसे मार डालूंगा। सट सट चिमटे, काम हो गया, भागो। अब मैं कहलाऊंगा सुपर डॉन। चौधरी को मारने से सारा क्राइम वर्ल्ड तुम्हारा लोहा मानेगा। मित्रों, मैं दुश्मन को मार कर आया हूँ। आज से मैं जुर्म की दुनिया का बेताज बादशाह सुपर डॉन धमाका सिंह। वाह, इसी खुशी में सबको लड्डू खिलाओ। लड्डू नहीं रसगुल्ले, मुझे रसगुल्ले पसंद हैं। तुम बच कैसे गए? यह क्या मैजिक है? यह है चाचा चौधरी का बिग मैजिक। जिस पर तुमने गोलियां बरसाई वह तो एक खिलौना था। एक खिलौना कंपनी ने बच्चों के मनोरंजन के लिए मेरे टॉयज बनाए हैं। तुमने जिसे धराशायी किया वह तो सैंपल टॉय था। मैं वहां चूक गया। बस वह खिलौना था, यह तो रियल है, इसे यहीं शूट कर दो। चाचा तुम बहुत बोल ली, अब मेरी स्टेनगन बोलेगी। सर सराट, तुम्हें प्यार की भाषा समझ नहीं आती। तूने हमारे चीफ पर हमला किया, शाबाश। मोटे कद्दू, अब मैं तुझे पिचका दूंगा। और हम साबू को गुस्सा आता तो कोई ज्वालामुखी फटता है। भागो, साबू सबको मसल देगा। अरे मेरा साथ मत छोड़ो, तुम्हारे लिए मैं अकेला ही बहुत हूँ। ए ए वन मैन आर्मी। अब एक ग्रामोफोन के घिसे रिकॉर्ड काफ़ी बज लिया। चल हट सिर, चल हट सिर के दर्द धड़ाक। तुम जुर्म का रास्ता छोड़ो, खिलौना कंपनी में नौकरी करके मेहनत की रोटी खाओ। बेस्ट फ्रेंड, चाचा जी आपके कितने दोस्त हैं? मेरे तो सभी दोस्त हैं। तुम्हारी बीनी चाची भी मेरी दोस्त है, रॉकेट कुत्ता भी मेरा दोस्त है, पार्क के पेड़ पौधे, फूल, तितलियां, भंवरे सब मेरे दोस्त हैं। आपके बेस्ट फ्रेंड कौन हैं? मेरे दो खास दोस्त हैं जिन्हें मैं कभी नाराज़ नहीं करता। पहले है भगवान, दूसरा है मेरा डॉक्टर। भगवान रूठ जाए तो वह डॉक्टर के पास भेज देते हैं। कौन? डॉक्टर का साथ छूटा तो भगवान की शरण में जाना पड़ता है। हाँ हाँ, आप भी गहरे समुद्र से मोती चुन कर लाते हैं।
गुरु का ज्ञान। बिनू बिनी हटो, मुझे इंटरनेट पर ताज़ा न्यूज़ देखने दो। देश के हालात देखकर तुम्हारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। पार्क में जाकर बच्चों को किस्से कहानियाँ सुनाओ, तुम्हारा मन शांत रहेगा, बच्चे भी खुश हो जाएँगे। मुझे इंटरनेट पर ऑनलाइन शॉपिंग करनी है। शुक्र मनाओ कि तुम शादीशुदा नहीं हो। चाचा जी, आज कोई नया किस्सा सुनाओ। बेशक। हाँ तो बच्चों, क्या सुनोगे? कोई चुटकुला या हास्य कहानी? चाचा जी, आपसे एक बात पूछनी है। पूछो रिया बेटी। आप सबको हँसी ठिठोली की घटनाएँ सुनाते हो, यह आपने कैसे सीखा? हमारे स्कूल में एक टीचर कहा करते थे, जो दूसरों को हंसाते हैं वह स्वर्ग जाते हैं। उनकी वह बात बचपन से ही मेरे मन में घर कर गई, घर कर गई। तब से मैं हँसी बांटता हूँ और खुशियाँ इकट्ठी करता हूँ। अरे वाह, आपके सर तो बहुत इंटेलिजेंट थे। गुरु से ही सच्चा ज्ञान मिलता है। जाओ खेलो कूदो, खेलने से शरीर और दिमाग का विकास होता है। पूरे चाचा जी, you are the best. शहजादी। बॉक्सिंग प्रैक्टिस। वाह मेरे मसलमैन, आज तो खूब जोर लगा रहे हो। बॉक्सिंग प्रैक्टिस से मेरी बॉडी में चुस्ती आ जाती है। एक्सरसाइज के बाद भूख अच्छी लगती है। नाश्ता तैयार है। चाची के हाथ के परांठे और ठंडी लस्सी सोने पर सुहागा। ड्राइवर रोको, चाचा चौधरी का घर आ गया है। चाचा चौधरी, मैं शहजादी ऑफ डिब्रूगढ़ डोना, कहिए मैं आपके क्या काम आ सकता हूँ? मुझे आपसे, मुझे आपके साथी साबू से वन साइड लव हो गया है। मैं उससे शादी करना चाहती हूँ। साबू तो अकेला खुश है, वह तो हमेशा कुंवारा ही रहना चाहेगा। मुझ जैसी ब्यूटीफुल शहजादी का ऑफर वह ठुकरा नहीं सकता। यह मैन का कहाँ से आ गई मेरी तपस्या भंग करने। साबू तुम दोनों, साबू हम दोनों शादी कर ले तो हमारे बच्चे मेरे जैसे खूबसूरत और तुम्हारे जैसे बलवान होंगे। वह प्रिंसेस तो बहुत प्रिंसेस तो फ्यूचर प्लानिंग भी करके आई है। साबू मान जाओ, लड़की सुंदर के साथ समझदार भी है। चाचा जी, आपकी बात तो मैं टाल नहीं सकता, मैं शादी तो करूँगा, लेकिन यह सब जानते हैं कि खाना मेरी कमज़ोरी है। मेरी लाइफ पार्टनर ऐसी हो जो मेरे लिए बढ़िया खाना बना सके। मैं नहीं चाहता कि मेरी शादी के बाद भी मेरी चाची ही मेरे लिए रोटियां सेके। वाह मेरे लाडले, हमारे यहाँ तो किचन बावर्ची संभालते हैं। डोना, मुझे तो पत्नी के हाथों का पका लजीज खाना पसंद आएगा। प्यार और जंग जीतने के लिए सब कुछ करना पड़ता है। My dear, मैं तुम्हारी खातिर कुकिंग भी सीख लूँगी। अब तो हमारा रिश्ता पक्का। लाडली राजकुमारी, कहना आसान है, क्या कर सकोगी? मैं एक जिद्दी शहजादी हूँ, मेरा कमिटमेंट अटल है। डोना, साबू एक वक्त में तीस परांठे परांठे खाता है, दाल और लस्सी भी। ओ यह तो टफ टफ हार्ड वर्क है। चलो सोफर, यहाँ मेरी आधी लाइफ तो किचन में बीत जाएगी। चाचा जी, वह लौट क्यों गई? तुम्हारे लिए आटा गूंथने में हर बार उसका फैंसी नेल आर्ट घिस जाता।
शाकाहारी सर्राट धड़ाक। ओ पोंगा अंकल, बाल प्लीज भागो यहाँ से। बच्चों, क्या कोई परेशानी है? पोंगा पहलवान हमारी क्रिकेट बॉल वापस नहीं कर रहा। चलो तुम्हारी प्रॉब्लम प्रॉब्लम को हल किया जाए। दुनिया भर की चिंता है अपने घर को छोड़कर। मेरा तो जन्म इस समाज सेवा के लिए हुआ है। उन्होंने हमारी बाल रखकर दरवाज़ा बंद कर लिया है। बच्चों, वह गेंद लौटा देंगे, तुम देखते जाओ। डिंग डांग। पोंगा साहब, दरवाज़ा खोलिए। आइए चौधरी साहब, तशरीफ़ रखिए। स्वादिष्ट पुलाव तैयार है, नोश फरमाइए। Thanks, मैं लंच मैं लंच कर चुका हूँ। अरे चाचा जी तो खाना खाने बैठ गए, हमें तो बाल चाहिए। सब्र रखो, देखो तो सही आगे क्या होता है। मैं जानता हूँ कि आप एक शाकाहार आदमी हैं। जॉर्ज बर्नार्ड शाह ने कहा था, हमारा पेट मरे हुए जानवरों को हमारा पेट मरे हुए जानवरों को कब्रिस्तान नहीं है। मैं उन्हीं के विचारों से प्रभावित हूँ। बहुत खूब, मैं पुलाव ढक कर आता हूँ। कुछ देर पहले बच्चों की क्रिकेट बॉल आपके पास आई थी। मैं वह गेंद वापस नहीं दूंगा। क्या मैं वह बॉल देख सकता हूँ? लाता हूँ, उस गेंद में देखने लायक क्या है? क्या आप सचमुच शाकाहारी हैं? मांस खाना तो दूर, मैंने मांस को कभी छुआ भी नहीं है। चाचा चौधरी तो शाकाहारी मांसाहारी की चर्चा में लगे हैं। क्या करने गए थे, कर क्या रहे हैं? यह एक लेदर बॉल है, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? यह लेदर बॉल किसी मरे हुए जानवर की खाल से ही बनी होगी। ओ, यह तो मैंने सोचा ही नहीं। यह मरे हुए पशु का चमड़ मेरे घर से दूर रखो। खेलना ये तो रबड़ बॉल से खेला करो। मोंटू गेंद वापस आ गई। चाचा चौधरी का जवाब नहीं। बच्चों, गलियों में नहीं, पार्क में खेला करो, वह सेफ होता है। बीमार चाचा चौधरी। चाचा चौधरी बीमार है, वह सिटी हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है। यह तो गुड न्यूज़ है। वह हमारा सबसे बड़ा दुश्मन बीमार है। बीमारी में इंसान कमज़ोर हो जाता है, यही मौका उसे बंदी बना लेते हैं। आओ सिटी हॉस्पिटल चले, आज वह मात खाएगा। हमारी कामयाबी पर सारा अंडरवर्ल्ड मुझे लीडर मानेगा। इस मौके पर जश्न होगा। बेशक यह क्राइम वर्ल्ड के लिए खुशी की बात है। बॉस अस्पताल आ गया, हम उसे एकदम दबोच लेंगे। डॉक्टर चाचा चौधरी कहाँ है? सामने वाले रूम में। आओ, यह मौका जाने ना पाए। Hands up. चाचा चौधरी, धमाका सिंह को पकड़ने का आपका प्लान कामयाब रहा। पुलिस। चाचा चौधरी सुई धागा। बीनी, मेरी कमीज के कप का बटन टूट गया, उसे स्टिच कर दो। सुई नहीं मिल रही, तुम सुई सुई ले आओ, फिर मैं बटन टाँक दूंगी। अपने फटे कपड़े को सी लूँ। उस भिखारी के पास सुई है, जरा सुई दोगे?
हे भगवान, मुझे पता नहीं था कि आर्थिक मंदी इतनी बढ़ जाएगी कि लोग भिखारियों से भीख मांगने लगेंगे। कहीं और किस्मत आजमानी चाहिए। चाचा जी जल्दी जल्दी कहाँ भागे जा रहे हो? बिल्लू अपने कप का बटन टाकने के लिए मैं सुई की तलाश में निकला हूँ। रुकिए, मैं अंदर से लेकर आता हूँ। लीजिए। बेवकूफ़, यह सुई नहीं पिन है। सुई न सही, मैं नई शर्ट ले लेता हूँ। शर्ट एक के साथ एक फ्री। मुझे यह पसंद है, आप पहन कर देख लीजिए। जनाब पैसे, तुमने बोर्ड पर लिखा एक के साथ एक फ्री, मैंने फ्री वाली ली है। चाचा चौधरी प्यार मोहब्बत। स्वीट हार्ट, मुझसे शादी कर लो, मैं तुम्हें सारी ज़िंदगी खुश रखूँगा। रुलदू मेरे पीछे क्यों पड़े हो? मुझे तुमसे शादी नहीं करनी। बेटी उदास क्यों जा रही हो? मैं जब भी घर से निकलती हूँ रुलदू बदमाश मुझे शादी के लिए मजबूर करता है। कहाँ है वह जो लड़कियों को छेड़ता है? मैं उसकी हड्डी पसली तोड़ दूंगा। साबू शांत, अगर तुम गुस्सा करोगे तो ज्वालामुखी फटेगा और आसपास के लोग बेघर हो जाएंगे। इस समस्या से मैं निपटता हूँ। देखो बेटी, जैसा कहता हूँ वैसा करो। दूसरे दिन, आह स्वीट हार्ट, आज बिना जवाब दिए जाने नहीं दूंगा। रुलदू मेरे पीछे जो लड़की आ रही है वह मुझसे ज़्यादा खूबसूरत है, तुम उसकी उससे शादी क्यों नहीं कर लेते? वाओ, सचमुच यह चांद जैसी है। जाने मन, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। मुझसे पीछे जो लड़की आ रही है वह फिल्म एक्ट्रेस है, उसके साथ शादी करोगे तो फ़ायदे में रहोगे। वाह क्या सुंदर पैर है। क्यों लड़कियों के साथ छेड़खानी करते हो? मगर उसने तो कहा था कि तुम एक्ट्रेस हो। मैं फिल्मों में स्टंट करती हूँ। धड़ाक। समाप्त दोस्तों, इतनी अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना।